Hello students, welcome to Magnet Brains. हम अपनी बुक पढ़ रहे हैं वसंत और कक्षा है सात। तो इस कक्षा सात की जो हमने वसंत बुक पढ़ा रहे हैं, इसके हम नेक्स्ट चैप्टर आए हैं। नेक्स्ट चैप्टर हमारा कौन सा है? Kancha. Kancha लिखी किसके द्वारा है? टी पद्मनाभन द्वारा। ये एक मलयालम में लिखा गया एक कहानी है, मलयालम में लिखी गई एक कहानी है जो हिंदी रूपांतरित करके आपके सामने प्रस्तुत की गई है कि एक कंचे को देख, कंचों को देखकर किस तरीके से बच्चे के मन में जो भावनाएं उमड़ती हैं, उसे Kancha कितना प्रलोभित करता है, वो उसको बचाने, उसको लेने के लिए क्या-क्या करता है, ये सारी चीज़ें इस कहानी में हमको दिखाई गई हैं। चलिए पढ़ते हैं, समझते हैं इस कहानी को। बच्चे को होता है ना, हर बच्चे के लिए एक अलग-अलग चीज़ें होती हैं। उस बच्चे के लिए जो हम पढ़ने जा रहे हैं उसके लिए Kancha सब कुछ था, वो कंचे उसे बड़े अच्छे लगते थे। ऐसे ही हर बच्चे को अलग-अलग तरीके, किसी को जो है गुड़िया बहुत अच्छी लगती है, किसी को जहाज बड़े अच्छे लगते हैं, किसी को मोटर कार बड़ी अच्छी लगती है। तो हर एक बच्चे का अपना अलग-अलग टॉय होता है जो उसे बहुत पसंद आता है। किसी बच्चों को टेडीज बहुत पसंद होते हैं। तो हर बच्चे के अपना अपना एक पसंद होती है। तो इस कविता को जो हम कहानी सॉरी पढ़ने जा रहे हैं, इस कहानी में ये देखिएगा कि हर आप अपनी पसंद के हिसाब का जो आपको बहुत अच्छा टॉय पसंद है, आप उसको सिमिलर करते हुए चलिए कि इस बच्चे को Kancha पसंद है तो आपको क्या चीज़ पसंद है, आप उसके लिए कैसे कैसे चीज़ों को फील कर सकते हैं, उसको पाने के लिए आप क्या क्या कर सकते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं Kancha और समझते हैं उसके दिल की बात। वह नीम के पेड़ों की घनी छांवों से होता हुआ सियार की कहानी का मजा लेता आ रहा था। मतलब वो सियार की एक कहानी सोच रहा था, पढ़ता चला आ रहा था और नीम की छांव के पेड़ों के नीचे चला रहा था। हिलते डुलते उसका बस्ता दोनों तरफ से झूमता खनकता, मतलब वो चल रहा था ऐसे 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 करके, मतलब आराम से चलता है ना बच्चा ऐसे करके, तो वो ऐसे ऐसे चल रहा था, तो कभी बस्ता एक तरफ कभी दूसरी तरफ, खन ठन खन खन की आवाज आ रही थी। स्लेट कभी छोटी शीशी से टकराती तो कभी पेंसिल से। तो जो अंदर स्लेट रखी थी, ये काफ़ी पहले की बात है, किताबें इतनी नहीं चलती थी, तो क्या होता था, स्लेट होती थी बच्चों के लिए, स्लेट और खड़िया से लिखा जाता था, चौक से लिखा जाता था। तो उसकी स्लेट कभी शीशी से अंदर टकराती, कभी पेंसिल से टकराती, इस तरीके से खन ठन की आवाज़ आ रही थी। यूं वे सब उस बस्ते के अंदर टकरा रहे थे, सब आपस में टकरा रहे थे तो आवाज आ रही थी। मगर वह ना कुछ सुन रहा था ना कुछ देख रहा था, उसको वो अपने में मगन था, ना वो कुछ सुन रहा था ना उसे कुछ दिखाई दे रहा था। उसका पूरा ध्यान कहानी पर केंद्रित था। कैसी मजेदार कहानी कौवे और सियार की। सियार कौवे से बोला, प्यारे कौवे एक गाना गाओ। अब उसे कहानी याद आ रही है जो कहानी उसने पढ़ी थी। उसने सियार ने क्या बोला कि कौवे से कि एक गाना गाओ। कौवे के चोच में रोटी फंसी थी, उसने कहा तुम एक गाना गाओ।
तुम्हारा गाना सुनने के लिए तरस रहा हूं। तो सियार चालाक था, उसने तुरंत बोला तुम गाना गाओ। वो गाना गाता, मुंह खोलता, रोटी नीचे गिर जाती। तो वो कौवे ने गाने के लिए मुंह खोला तो रोटी का टुकड़ा जमीन पर गिर पड़ा। सियार उसे उठाकर नौ दो ग्यारह हो गया। तो ये जो कहानी आप लोगों ने भी पढ़ी होगी, सुनी होगी, तो ये उसने कहानी सुनी थी तो उसको बड़ी मजेदार लगी, उसे वो कहानी याद आ रही थी, वो उसी में डूबा हुआ चलता चला आ रहा था। वह जोर से हंसा, बुद्धू कौवा। वह चलते चलते दुकान के सामने पहुंच गया। उसे कहानी जब उसने देखी तो उसको जोर से हंसा बुद्धू कौवा। और जब तक ये सारी चीजें हो रही थी तब तक ये चलता चलता कहाँ पहुंच गया, दुकान के पास पहुंच गया था। वहां अलमारी में कांच के बड़े बड़े जार जार रखे थे। पहले जार इतने बड़े बड़े कांच के जार मर्तबान होते थे, उसके अंदर बिस्किट, टॉफी, चॉकलेट सजा के दुकानदार रखते थे। जैसे ये है ना, ये ये कांच के जार थे, ये इस तरीके से, तो ये सजा के दुकानदार ने रखे हुए थे। उनमें चॉकलेट, पेपरमेंट और बिस्किट थे। पेपरमेंट की गोलियां आती हैं छोटी छोटी सी, ठीक है, तो वो गोलियां थी, कुछ चॉकलेट्स थी, कुछ बिस्किट थे, कुछ जार के अंदर। उसकी नज़र उनमें से किसी पर नहीं पड़ी। उसने उनमें कुछ नहीं देखी। क्यों नहीं पड़ी? क्यों देखे? उसके पिताजी उसे ये चीजें बराबर ला के देते थे। तो उसे ये उसके पापा हमेशा ला के देते थे, टॉफी, चॉकलेट, बिस्किट जो है वो हमेशा ला कर देते थे। तो वो इन सब जार पे उसकी नज़र टिकी ही नहीं। फिर भी एक नए जार पे ने उसका ध्यान आकृष्ट किया। वह कंधे से लटकते बस्ते का फीता आ तरफ हटाकर उस जार के सामने खड़ा टुकर टुकर ताकता रहा। क्या हुआ अब? मगर उनमें से एक जार के ऊपर उसका दिमाग जो है उसकी नजरें टिक गई। बस्ता था तो बस्ते से जैसे हम बांधते हैं ना, तो उसमें एक फीता होता है, फीता जो उसको एक तरफ करके, एक तरफ हटा के वो उस जार को बहुत ध्यान से देखता रहा। नया नया लाकर रखा गया, उसमें पहले उसने उस चीज को यहाँ नहीं देखा था। वो उस दुकान में अक्सर आता था, तो वो यहाँ पर भी नया नया लाया लाया गया था, उससे पहले उसने ये जार यहाँ पर देखा ही नहीं था, क्योंकि वो अक्सर आता था, सब जारों को देखता था, ध्यान से देखता था, लेकिन ये जार उसने आज से पहले नहीं देखा था। पूरे जार में कंचे हैं। वो जो जार था वो जार पूरा कंचों से भरा है था। हती लकीर वाली बढ़िया सफेद गोल कंचे बड़े आंवले जैसे, मतलब कंचे होते हैं, कंचों में लकीरें होती हैं, ऐसे करके गोल कंचे होते हैं, उनमें ऐसे ऐसे करके ऐसे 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 करके लकीरें पड़ी होती हैं। डार्क कलर के होते हैं, लाइट कलर की लकीरें पड़ी हुई या लाइट कलर के होंगे उसमें डार्क कलर की लकीरें पड़ी होंगी। और बड़े बड़े होते हैं, जैसे आंवला होता है, ऐसे छोटे छोटे चमकते चम आंवला होता है ना, शाइनिंगदार होता है, वो ट्रांसपेरेंट से शाइनिंग शाइनिंगदार ऐसे कंचे थे। तो उसमें बोला ना, लकीर वाले बढ़िया सफेद गोल कंचे और बड़े आंवले जैसे कंचे थे। कितने खूबसूरत हैं, अब तक ये कहाँ थे? तो वो उन कंचों को देख के बोलता है कि ये कितने खूबसूरत हैं, ये कहाँ थे, मैंने अब तक नहीं देखा।
शायद दुकान के अंदर। अब दुकानदार ने दिखाने के लिए बाहर रखा है, तो सोचा ये अभी तक तो नहीं दिखे, शायद ये दुकानदार के अंदर थे, ये इसने निकाल के अब रखे हैं दिखाने के लिए। उसके देखते देखते जार बड़ा होने लगा। अब हमारा ध्यान अगर कहीं केंद्रित हो जाता है कि हमको यही चीज चाहिए तो हमें सारी अगल बगल की चीजें हट जाती है, वही चीज हमें सबसे बड़ी रूप में दिखाई देने लगती है। तो वो जो जार था उसको जैसे लग रहा था वो धीरे धीरे बड़ा हो रहा है, यानी कि अब उसका ध्यान सिर्फ उसमें, इस लाइन का मतलब था कि उसका ध्यान सिर्फ उस जार के ऊपर केंद्रित था। वहां और कोई लड़का तो नहीं था, फिर भी ही उसे वही पसंद था। मतलब वहां कोई लड़का नहीं था, लेकिन वहां पर उसको मौजूद उस लड़के को सिर्फ, यानी कि उसको सिर्फ क्या, वो Kancha ही, कंचे का जार ही अच्छा लग रहा था। छोटी बहन के हमेशा के लिए चले जाने के बाद वह अकेले ही खेलता था। उसकी एक छोटी सी बहन थी जिसकी मृत्यु हो गई थी, तो वो अब अकेला ही था। तो अब उसको अकेले खेलने के लिए ये बहुत ही अच्छी चीज मिल गई थी। वह कंचे चारों तरफ बिखेरता मजे से खेलता रहा। तभी एक आवाज आई, लड़के तू उस जार को नीचे गिरा देगा। वो क्या हुआ, देखते देखते उसके पास पहुंच गया था, छूने लगा था, तो उसको आवाज आई कि तुम इस जार को गिरा दोगे। वह चौंक उठा। जार अब छोटा बनता चला गया क्योंकि वो केंद्रित था अब उसके ऊपर। अब जैसे उसका ध्यान टूटा तो अब क्या, वो जार छोटा सा दिखने लगा था। छोटे जार में हरी लकीरें वाले सफेद गोल कंचे छोटे आंवले जैसे। अब बार बार उसको वही लाइन याद आएगी, देखेगा पूरे चैप्टर में, हरे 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 लकीरदार कंचे और आंवले जैसे कंचे। उसको वो बात बराबर याद, जब भी याद करेगा कंचों को यही लाइन वो बार बार याद करेगा। सिर्फ दो जने वहां हैं, वह और बूढ़ा दुकानदार। उस समय वहां पर कौन खड़े थे? सिर्फ दो लोग, वो था और बूढ़ा दुकानदार, इसके अलावा कोई भी वहां पर नहीं था। दुकानदार के चेहरे पर कुछ चिड़चिड़ाहट थी। मैंने कहा ना, जो चाहते हो वह मैं निकाल के दूंगा। अब उसने क्या, उसने वो जार अपने हाथ में उठा लिया था, तो वो क्या बोला कि भाई तुमको जो चाहिए वो मैं निकाल के दूंगा, तुम जार क्यों उठा रहे हो, गिरा दोगे तो उसका नुकसान हो जाएगा। तो वो चिड़चिड़ा चुका था दुकानदार। वह उदास हो अलग खड़ा रहा। क्या Kancha चाहिए? वो अलग हो गया जैसे उसने टोका था। तो दुकानदार ने पूछा क्या Kancha चाहिए? दुकानदार ने जार का ढक्कन खोलना शुरू किया। उसने निषेध में सिर हिला दिया। उसने जैसे ढक्कन खोलना शुरू किया उसने निषेध, यानी कि निषेध मतलब मना करना। निषेध शब्द आपने ये बहुत जगह देखा होगा साइंस पे, हम कहीं घूमने जाते हैं लिखा होता है प्रवेश निषेध। तो निषेध का मतलब है यहाँ पे आपका प्रवेश, आपका अंदर आना मना है। निषेध का मतलब मना ही नहीं। तो उसने मना करने में सर हिला दिया।
तो फिर दुकानदार बोलता है तो फिर क्या चाहिए? सवाल खूब रहा, क्या उसे Kancha चाहिए, क्या चाहिए, उसे खुद मालूम नहीं था। जो भी हो, उसने कंचे को छूकर देखा। जार को छूने पर कंचे का स्पर्श करने का एहसास हुआ। अगर वह चाहता तो Kancha ले सकता था। भाई उसने क्या हुआ, अभी तक जार छुआ था, लेकिन अब क्या हुआ, उसने Kancha छुआ, उसको बड़ा अच्छा लगा। वो चाहता तो ले सकता था, क्यों? क्योंकि उसके पास पैसे थे, तो वो चाह रहा था कि वो Kancha ले। अभी वो असमंजस में था कि उसे लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। लिया होता तो वो लेना चाहता था, अगर लिया होता तो क्या होता। अभी उसके दिमाग में ये सवाल चल रहे थे, मैं लूं कि नहीं लूं, अगर ले लिया तो क्या होगा, अगर नहीं लिया तो क्या हुआ। जैसे दिमाग में लेने से तमाम सवाल उठते हैं ना, तो वो सारे सवाल उसके दिमाग के अंदर उठ रहे थे। स्कूल की घंटी सुनकर वह बस्ता थामे हुए दौड़ पड़ा। अब इतने में ही स्कूल की घंटी बज गई और वो वापस स्कूल की तरफ दौड़ गया। देर से पहुंचने वाले लड़कों को पीछे बैठना पड़ता था, मतलब जो बाद में बैठते थे उनको एकदम पीछे बैठना पड़ता था। उस दिन वही सबके बाद पहुंचा था, इसलिए वह चुपचाप पीछे की बेंच पर बैठ गया। आ, सब अपनी अपनी जगह पर हैं। रामन अगली बेंच पर, वह रोज समय पर आता है। मतलब सबसे आगे वाली बेंच पे कौन था? रामन, क्योंकि वो एकदम पंचुअल था टाइम का। तीसरी बेंच के आखिर में मल्लिका के बाद अम्बू बैठी है। जॉर्ज दिखाई नहीं पड़ता। मतलब सब बच्चों को बता रहा है कि वहां सब बच्चे थे, लेकिन जॉर्ज स्कूल नहीं आया था, वो दिखाई नहीं दे रहा था। लड़कों के बीच जॉर्ज ही सबसे अच्छा कंचे का खिलाड़ी था। इतने मतलब जो अब उसे कंचे उसके दिमाग में अटक गए, अब कंचे के खिलाड़ी भी तो चाहिए, तो उसे जो जॉर्ज था वो बहुत ही अच्छा Kancha खेलता था। कितना भी बड़ा लड़का उसके साथ खेले, जॉर्ज से मात खाएगा, हारने पर यूं ही विदा नहीं होगा। मतलब चाहे जितना बड़ा लड़का, वो जॉर्ज छोटी क्लास में था, लेकिन कितने भी बड़ा बच्चा उसके साथ खेले, जॉर्ज उसको हरा ही देता था। अब हारने वाला यूं ही नहीं जा सकता था, क्यों? उस भाई हारने वाले की भी सजा होती थी। क्या सजा होती थी भाई? हारे हुए को अपनी बंद मुट्ठी जमीन पर रखनी होती थी, यानी कि जो हार गया है उसे अपनी मुट्ठी बंद करके जमीन पर रखनी पड़ती थी। तब जॉर्ज Kancha चलाकर बंद मुट्ठी को जोरों से, जोड़ों को हड्डी से तोड़ेगा। अब वो जोर से Kancha मारता था और वो हाथ पे लगता था, उससे चोट लगती थी। तो ये नियम था। जॉर्ज क्यों नहीं आया? अब उसके दिमाग में आया कि जॉर्ज क्यों नहीं आया है। अरे हाँ, जॉर्ज को बुखार है ना, उसे रामन ने यह सूचना दी थी। जॉर्ज को बुखार आया है, रामन ये सूचना लेकर स्कूल आया था। उसने मल्लिका को सब बताया था। जॉर्ज का घर रामन के घर के रास्ते में पड़ता है। तो इसने ये बात मल्लिका, रामन ने किसको बताई थी? मल्लिका को बताई थी। और क्यों बताई थी भाई, रामन को कैसे पता चला? क्यों? क्योंकि जॉर्ज का घर, जब रामन अपने घर से स्कूल आ रहा होता है तो जॉर्ज का घर रास्ते में पड़ता है। तो ये बात इसी वजह से रामन को पता थी।
अप्पू कक्षा की तरफ ध्यान नहीं दे रहा था। अप्पू यानी कि वो लड़का जो खुद कंचे, वो कक्षा की तरफ ध्यान नहीं दे रहा था, उसका ध्यान तो कंचों में ही अटका था। मास्टर जी, इतने में मास्टर जी बोले, मास्टर जी को पता चल गया वो ध्यान नहीं दे रहा। उसने हड़बड़ी में पुस्तक खोलकर सामने रख ली, रेलगाड़ी का सबक था। जब मास्टर जी आए तो जल्दी से उसने पुस्तक खोली और सामने रखा, और सबक क्या पढ़ाया जा रहा था, रेलगाड़ी पढ़ाई जा रही थी। चैप्टर मतलब पढ़ाया जा रहा था रेलगाड़ी पे। रेलगाड़ी रेलगाड़ी पृष्ठ सैंतीस। मास्टर जी बोले रेल रेलगाड़ी चैप्टर है और पृष्ठ संख्या क्या है, सैंतीस, यानी कि थर्टी सेवन। घर पर उसने ये पाठ पढ़ लिया था। अप्पू ये पाठ पहले ही पढ़ चुका था घर पर। मास्टर जी बीच बीच में बेत से मेच ठोकते हुए ऊंची आवाज में कह रहे थे। मास्टर जी के हाथ में एक लंबी सी बेत थी और वो बेंच को बार बार ऐसे करके ठोक रहे थे और अपनी बातों को बोलते जा रहे थे। बच्चों, तुम में से कई ने रेलगाड़ी देखी होगी, उसे भाप की गाड़ी भी कहते हैं क्योंकि उसका यंत्र भाप की शक्ति से चलता है। उस समय स्टीम इंजन्स चलते थे, आप जानते होंगे स्टीम इंजन्स, तो उस, उसको क्या बोलते हैं, भाप की गाड़ी। तो स्टीम इंजन चलते थे तो बोलते थे कि वो भाप की गाड़ी भी कही जाती है, वो भाप की शक्ति से चलती थी। भाप का मतलब पानी से निकलती भाप से है, यानी कि पानी जब खौलता है तो उसके ऊपर जो भाप उड़ती है यहाँ पर उससे मतलब था। तुम लोगों के घरों के चूल्हे में भी, चूल्हों में भी, चूल्हे में भी तो भाप उठती है ना, हम चूल्हे में कुछ चढ़ाते हैं तो पानी खौले कुछ हो तो उसमें स्टीम उठती है ना, तो वही क्या होती है, भाप होती है। अब इतना बोल ही रहे थे, अप्पू ने सोचा रेलगाड़ी, उसने रेलगाड़ी देखी है। अप्पू क्या बोलता है, उसने रेलगाड़ी, वो सोच रहा है उसने रेलगाड़ी देखी है। छुक छुक छुक, यही रेलगाड़ी है, वह भाप की भी गाड़ी का मतलब है। यानी कि अब उसके लिए रेलगाड़ी क्या थी, छुक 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 जो चलती है। रेलगाड़ी जो स्टीम की चलती थी वो कैसी ऐसी चलती थी, छुक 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 करके आवाज आती थी। उसके लिए रेलगाड़ी का यही मतलब था कि वो छुक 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 करके चलती है। मास्टर जी की आवाज अब कम ऊंची थी, वे रेलगाड़ी के हर एक हिस्से के बारे में समझा रहे थे। वो ज्यादा जोर से नहीं बोल रहे थे, रेलगाड़ी के हर एक पार्ट के बारे में अब उन्होंने समझाना शुरू कर दिया था। पानी रखने के लिए खास जगह है, इसे अंग्रेजी में बॉयलर कहते हैं। यह लोहे का बड़ा पीपा होता है। भाई बॉयलर होता है, बॉयलर में पानी उबलता है तो उससे स्टीम बनती है, उसी की शक्ति से जो है इंजन चलता है। लोहे का एक बड़ा कांच का जार। अब वो बड़ा बॉयलर बता रहे हैं और अप्पू को क्या याद आ रहा है, बड़ा कांच का जार याद आ रहा है। उसे तो कंचे ही याद है, उसे कंचे ही याद आ रहे हैं। उसमें हरी लकीर, सफेद गोल कंचे, बड़े आंवले जैसे कंचे, उसको वही चीज बस उसके दिमाग में, मास्टर जी बॉयलर बता रहे हैं और उसके दिमाग में कंचों का जार आ रहा है।
जॉर्ज जब अच्छा होकर आएगा तब उससे कहेगा। उस समय जॉर्ज कितना खुश होगा, सिर्फ वे दोनों ही खेलेंगे। कि मतलब जब जॉर्ज आ जाएगा तो हम दोनों सब जो है वो खेलना शुरू करेंगे और मिलकर कंचे खेलेंगे और किसी को साथ खेलने नहीं देंगे। उसके चेहरे पर चौक का टुकड़ा आके गिरा। वो इतना सोच ही रहा था कि एक चौक का टुकड़ा उसके चेहरे पे आके गिरा। अब ये क्या हुआ, वो ध्यान नहीं दे रहा था तो मास्टर जी ने चौक फेंक के मारी थी उसका ध्यान लेने के लिए। अनुभव के कारण वह उठकर खड़ा हो गया। मास्टर जी गुस्से में है, उसको पता था कि मास्टर जी चौक का टुकड़ा जब ही फेंकते हैं जब वो गुस्से में होते, उसको इस चीज का अनुभव था। अरे तू उधर क्या कर रहा है, उसका दम घुट रहा था, बोल। वो बोल रहा है उस, तुम वहां क्या कर रहे हो, उसका दम घुट रहा था, बोलो। दम घुट रहा मतलब वो कहीं बात सोचते सोचते कहीं वह खामोश खड़ा रहा, क्या नहीं बोलेगा। मतलब अब वो चुपचाप खड़ा, उसको समझ में ना, क्योंकि यहाँ जो घट रहा था वो अलग था और वो जो सोच रहा था वो अलग था, क्योंकि वो सोच जो रहा था उसके चलते यहाँ पर इसको कक्षा में जो चीजें घट रही थी उसको कुछ समझ में नहीं आ रही थी। वे अप्पू के पास पहुंचे, सारी कक्षा सांस रोके उसी तरफ देख रही थी। उसकी घबराहट बढ़ गई। मास्टर जी कहाँ पहुंच गए? अप्पू के पास। मैं अभी किसके बारे में बता रहा था? मास्टर जी को पता था कि वो ध्यान नहीं दे रहा है, तो उन्होंने तुरंत पहला सवाल दो दागा कि ये बताइए कि मैं किसके बारे में बता रहा था। कर्मठ मास्टर जी उस लड़के का चेहरा देखकर समझ गए थे कि उसके मन में और कुछ चल रहा है, क्योंकि वो बहुत ही अच्छे थे। कर्मठ मतलब अपने काम में एकदम अच्छी तरीके से ध्यान देने वाले मास्टर जी थे। तो वो उसका चेहरा देख के समझ चुके थे कि उसका ध्यान कक्षा में नहीं कहीं और था। शायद उसने पाठ पर ध्यान ध्यान दिया भी हो, अगर दिया है तो उसका जवाब उसके मन के बाहर ले आना, इसी में उनकी सफलता है। या तो उसने ध्यान नहीं दिया, हो सकता है ध्यान दिया भी है, तो सवालों के जवाब बाहर लेकर आना। अप्पू तो मगर पहले चैप्टर पढ़ चुका था, यानी कि उसको पता होना चाहिए, क्योंकि वो इस समय तो मास्टर जी की बताई चीजों पर ध्यान नहीं दे रहा था। हाँ हाँ बता, डरना मत। तो उसने पूछा तो उन्होंने बताया हाँ हाँ। अब मास्टर जी कहते हैं, उन्होंने पहला प्रश्न क्या ये पूछा था कि मैं किसके बारे में बता रहा था, इतना फिर उनके बारे में बताया, फिर एंड में क्या बताया कि मास्टर जी खुद पूछ रहे थे कि हाँ हाँ बताओ, डरो मत, क्या मैं क्या बता रहा था, तुम ये बताओ, डरो मत। मास्टर जी ने देखा अप्पू की जबान पर जवाब था, उनको ही समझ में आ गया कि अप्पू की हाँ हाँ। वह कांपते हुए बोला Kancha Kancha. अब जवाब था लेकिन बोलना कुछ था, मगर उसके मुंह से निकला क्या, Kancha. वे सकपका गए, कक्षा में भूचाल आ गया, स्टैंड अप। अब उनके उनको लगा कि वो बोलेगा रेलगाड़ी, बॉयलर, कुछ ऐसे बोलेगा, लेकिन उसने बोला क्या, Kancha. सभी सकपका गए और मास्टर जी को गुस्सा आ गया। उन्होंने तुरंत बोला स्टैंड अप। स्टैंड अप मतलब खड़े हो जाओ, गुस्से मुझसे बोल दिया खड़े हो जाओ।
मास्टर साहब की आंखों में चिंगारियां सुलग रही थी, उनको बहुत गुस्सा था और चिंगारियां सुलग रही थी। अप्पू रोता हुआ बेंच पर चढ़ गया। पड़ोसी क, पड़ोसी कक्षा की टीचर ने दरवाजे से झांक कर देखा। बगल की जो कक्षा थी भाई, जब क्लास के अंदर शोर मचा तो बगल वाली जो कक्षा के जो टीचर थे उन्होंने झांक कर देखा आखिर वो क्या रहा है। फिर सम्मिलित हंसी, फिर सब आपस में हंसने लगे। कक्षा के जितने बच्चे थे भाई उसको पनिशमेंट मिली थी तो सभी बच्चे हंसने लगे। रोकने की पूरी कोशिश करने पर भी वह अपना दुख रोक नहीं सका और सुगबुगाता रहा। बहुत उसने कोशिश करी कि वो अपने आप को रोक ले और रोए नहीं, लेकिन उसका रोना शुरू ही हो गया। रोते रोते उसका दुख बढ़ता ही गया। सब उसकी तरफ देख देख कर उसकी हंसी उड़ा रहे थे। रामन, मल्लिका और सब सब उसकी तरफ हंस जो देख रहे थे और उसका मजाक उड़ा रहे थे, जिसमें उसके सभी फ्रेंड्स शामिल थे। बेंच पर खड़े खड़े उसने सोच लिया, दिखा दूंगा सबको, जॉर्ज को आने दो, जॉर्ज जब आएगा, जॉर्ज के आने पर वह कंचे खरीदेगा। जब जॉर्ज आएगा तो वह कंचे खरीदेगा। कौन? अप्पू कंचे खरीदेगा। इनमें से किसी को वह खेलने के लिए नहीं बुलाएगा। कंचे को देख ये ललचाएंगे, इतना खूबसूरत Kancha है। जब हम सब कंचे लेकर आएंगे, हम लोग खेलेंगे, इतने सुंदर सुंदर कंचे, तो ये सब देखकर ललचाएंगे और मैं इनमें से किसी को, होता है ना जब गुस्से, तो मैं नहीं खिलाऊंगा तुम्हारे साथ, जाओ मैं तुम्हारे साथ नहीं खेलता, मैं तुमको अपने साथ नहीं खिलाऊंगा। तो वही फीलिंग इस समय अप्पू के मन में थी। हरी लकीर वाले सफेद गोल कंचे बड़े आंवले जैसे, तो उसके दिमाग में तब क्या हुआ, शक हुआ, Kancha कैसे मिले कैसे। अब वो सोच रहा है आएगा, लेकिन कंचे मिलेंगे कैसे। तुरंत ही उसके दिमाग में ये विचार आया, क्या मांगने पर दुकानदार देगा, जॉर्ज को साथ लेकर पूछे तो नहीं दे दे, दे तो, तो मतलब अब वो दुकानदार देगा कैसे, जॉर्ज को लेके जाऊं तब वो देगा, देगा कैसे कंचे। किसी को शक हो तो पूछ लूं। अगर उसे समझ ही में नहीं आ रहा था कि ये कंचे खरीदने उसको कैसे हैं, पैसे से किसी को लेके जाऊं, क्या करूं कि मुझे कंचे मिल जाएं। मास्टर जी ने उस घंटे का सबक समाप्त किया, यानी कि वो पीरियड समाप्त हो गया। क्या किसी को कोई शक नहीं है? मास्टर जी ने पूछा, किसी को कोई शक है, कोई जो चैप्टर हमने पढ़ाया है? अप्पू की शंका अभी दूर नहीं हुई थी। मास्टर जी उधर अपना पूछ रहे हैं और इनकी शंका अलग थी, उसको कैसे कंचे मिलेंगे, उसकी शंका चले। वह सोच रहा था क्या जॉर्ज के साथ ले चलने पर दुकानदार Kancha नहीं देगा, अगर खरीदना ही पड़े तो कितने पैसे में लेगा। भाई दुकानदार ऐसे तो देगा नहीं, खरीदने पड़ेंगे, खरीदने पड़ेंगे तो कैसे देगा वो, हम पैसे, हम मतलब कितने पैसे के हमको कंचे मिलेंगे। अभी ये वो यही सारी चीजें सोच रहा था कि कंचे वो प्राप्त कैसे करे।
रामन ने मास्टर जी से सवाल किया और उसने सवाल का जवाब मिला। अम्बड़ी ने शंका का समाधान कराया, कई छात्रों ने यह दोहराया। मतलब अब कक्षा में क्या चल रहा था, शंका मतलब जो मास्टर जी ने प्रश्न पूछे, अम्बड़ी ने उन प्रश्नों के उत्तर दिए और सभी प्रश्नों सबको दोहराया गया और सभी बच्चे उसके पीछे बोलते जा रहे थे। कक्षा में चल रहा था मगर अप्पू के दिमाग में सिर्फ और सिर्फ कंचे चल रहे थे। अप्पू क्या सोच रहे हो, मास्टर जी ने पूछा। अब इतने में मास्टर जी ने फिर पूछा, अप्पू तुम क्या सोच रहे हो? हम्म, पूछ लो ना, शंका क्या है। अब उन्होंने पूछा कि तुम पूछो, तुमको क्या डाउट है। तुम्हें बोलते हैं ना हम लोग चैप्टर समझाने के बाद, आपको कोई डाउट है तो पूछिए, टीचर्स पूछते हैं, तो उसी तरीके से तुमको अगर कोई डाउट है तो पूछो, शंका जरूर है। क्या जॉर्ज को साथ ले चलने पर दुकानदार कंचे देगा? नहीं तो कितने पैसे लगेंगे? क्या पांच पैसे में मिलेगा, दस पैसे में? वो अपने दिमाग में सोच रहा है, वो नहीं सोच रहा है कि जॉर्ज को साथ लेने में देगा, क्या पांच पैसे में मिलेंगे, दस पैसे में मिलेंगे, कितने पैसे में मिलेंगे। इधर मास्टर जी क्या सोच रहे हो, मास्टर जी के पूछ रहे हैं तुम सोच क्या रहे हो ये बताओ, तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है। पैसे, कितने पैसे, अब उसके मुंह से निकल गया पैसे। क्या बोला जो उसने, अप्पू ने पैसे, कितने पैसे चाहिए, किसके लिए चाहिए, उसने पैसे बोला। तो मास्टर जी ने बोला कितने पैसे चाहिए, किसके लिए चाहिए। वह कुछ नहीं बोला, वो चुप, मतलब अप्पू चुप। मास्टर जी पूछ रहे किसके लिए पैसे चाहिए, वो चुप है। हरी लकीर वाले सफेद गोल कंचे उसके सामने फिसलते गए। अब क्योंकि मास्टर जी ने पूछ लिया तो उसे लगा कि ये तो कंचे चले गए, अब तो फिर से मार पड़ने वाली। मास्टर जी ने पूछा क्या रेलगाड़ी के लिए, मतलब क्या रेलगाड़ी लेने के लिए तुमको पैसे चाहिए। उसने सिर हिलाया, उसने सिर हिलाया, हाँ में सिर हिलाया कि हाँ रेलगाड़ी लेनी है। बेवकूफ रेलगाड़ी को पैसे से खरीद नहीं सकते, अगर मिले तो उसे लेकर करोगे क्या। तो मास्टर जी बोलते तुम बेवकूफ हो, उसे पैसों से नहीं खरीदा जा सकता, और अगर खरीद भी लोगे तो उसका तुम करोगे क्या। इतनी बड़ी रेलगाड़ी लेकर तुम यहाँ क्या करोगे, तुमको समझ करना क्या है उसका। वह खेलेगा, जॉर्ज के साथ खेलेगा, रेलगाड़ी नहीं Kancha. चपरासी एक नोटिस लाया। वो दिमाग में सोच रहा है कि वो खेलेगा, रेलगाड़ी से नहीं कंचे से खेलेगा, जॉर्ज के साथ खेलेगा। इतने में कौन आया, चपरासी एक नोटिस लेकर आया। क्या लेकर आया? मास्टर जी ने कहा जो फीस है वे ऑफिस जाकर जमा कर दें। बहुत से छात्र चले गए। नोटिस आया था कि जिनको फीस जमा करनी है वो जाकर ऑफिस में जमा कर दे। छात्र उठकर चले गए। रामन ने जाते जाते अप्पू के पैर में चिकोटी काट ली, उसने पैर खींच लिया। बच्चे शरारती करते हैं, वो जा रहा था, वो खड़ा हुआ था, उसके पैर में सीधी से चिकोटी काट ली, उसने पीछे पैर खींचा।
उसे याद आया उसे भी फीस जमा करनी है, पिताजी ने उसे डेढ़ रुपया इसके लिए दिया था। उसको याद आया कि मुझे भी फीस जमा करनी है, पिताजी ने इसके लिए पैसे दिए थे। उसने अपनी जेब टटोल कर देखा, एक रुपए का नोट और पचास पैसे का सिक्का था। उसने देखा कि ये हमको जाकर फीस जमा करनी है। वह बेंच से उतरा, किधर? मास्टर जी ने पूछा किधर? वो भी उतरा भाई, बेंच को पनिशमेंट मिली थी, बेंच से उतरा। मास्टर जी ने पूछा किधर जा रहे हो? उसके कंठ से खुशी के बुलबुले उठे, फीस देनी है। फीस मत देना, मास्टर ने कहा। मास्टर जी बोले फीस मत देना। वह झिझकता रहा। ऑन दी बेंच मतलब ऑन दी बेंच यानी बेंच पे जाओ, फीस नहीं देना है, तुमको पनिशमेंट मिली है, तुम बेंच पर खड़े हो जाओ। वह बेंच पर चढ़कर रोने लगा। वो बेंच पर फिर चढ़ गया और रोने लगा। क्या भविष्य में कक्षा में ध्यान से पढ़ेगा? तो मास्टर जी ने बोला क्या आगे क्या ध्यान से पढ़ोगे तुम? जैसे आज ध्यान नहीं दे रहे थे लेकिन आगे ध्यान देकर पढ़ोगे तुम? ध्यान दूंगा। अब उसने भी घबरा के बोला हाँ ध्यान दूंगा, मैं ध्यान से पढ़ूंगा। वह दफ्तर गया। दफ्तर में बड़ी भीड़ थी। ऑफिस में पहुंचा वो, वहां पर सब बच्चे इकट्ठा थे, भीड़ बहुत ज्यादा थी। बच्चों एक एक करके आओ, कल का बाबू बता रहे थे पहले मैं आया हूं, मैं ही आया हूं, मेरे बाकी पैसे। तो अब यहाँ पर क्या हुआ, सब वहां पर आए कि भाई मैं पहले आया हूं, मेरी लीजिए बाबू, ये मेरे बाकी पैसे लीजिए। सब वहां आपस में चीजों को बातें कर रहे थे। इस शोर गुल में अप्पू दूर खड़ा था। इतना शोर मचा हुआ था, सारे बच्चे थे, वो चुपचाप अलग दूर खड़ा हुआ था। रामन ने फीस जमा की, मल्लिका ने की, अब थोड़े से लड़के ही बचे हैं, मतलब थोड़े ही बच्चे बचे हुए थे। वह सोच रहा था जॉर्ज को साथ लेकर चलूं तो देगा। अभी भी उसके दिमाग में जॉर्ज को साथ ले जाके कंचे लेने की बात चल रही थी। शायद दे नहीं दे, कितने पैसे लगेंगे, पांच पैसे दस पैसे, सब वो फीस जमा करनी है, मगर उसके दिमाग में वो कंचे ही घूम रहे हैं। हरी लकीर वाले गोल सफेद रंग के गंचे। घंटी बजने पर फीस जमा किए हुए सभी बच्चे उधर चले गए। अब घंटी बची बजी और जितने बच्चों ने फीस जमा कर दी थी वो सभी वहां से चले गए। वह भी चला गया, अप्पू भी चला गया, क्योंकि अब घंटी बज चुकी थी, अब बच्चों को घर जाना था। तो अब जिन्होंने जमा करी नहीं करी, सारे बच्चे वहां से चले गए। मानो नींद से जाग कर चल रहा, वो ऐसे चल रहा था जैसे कोई बच्चा नींद से जागता ना, बिल्कुल मदहोश होके, वो वैसे ही चल रहा था। क्या सब फीस जमा कर चुके? मास्टर जी ने पूछा क्या सभी बच्चों ने फीस जमा कर दी? कक्षा छोड़ने से पहले मास्टर जी ने पूछा, वह नहीं उठा। मतलब उसने नहीं, वो नहीं उठा क्योंकि उसने तो फीस जमा नहीं की थी, बाकी बच्चे जमा कर चुके थे, मगर वो नहीं उठा, वो चुपचाप बैठा रहा।
शाम को थोड़ी देर इधर उधर टहलता रहा। लड़के गीली मिट्टी में छोटे गड्ढे खोदकर कंचे खेल रहे थे। वो इधर उधर टहल रहा था, कुछ बच्चे कंचे खेल रहे थे। वह उनके पास नहीं गया, उनके पास बिल्कुल भी नहीं गया। फाटक के एक खींचने थामे उसके सड़क की तरफ देखा। उसने फाटक यानी स्कूल के फाटक को पकड़ा और थामे वो स्कूल की तरफ देख रहा था। वहां उस मोड़ पर दुकान थी। कहाँ देख रहा था? दुकान की तरफ। स्कूल का फाटक पकड़ा था और दुकान की तरफ देख रहा था। दुकान में अलमारी, बाहर खड़े खड़े छू सकेगा? अब उसके दिमाग में आया क्या वो बाहर खड़े खड़े जार को छू सकेगा? अलमारी के शीशे का जार, उसमें एक जार में पूरा बस्ता कंधे पे लटकाए वह चलने लगा। उसके दिमाग में बस यही चल रहा था, क्या वो जार को छू सकेगा, क्या वो कंचों को छू सकेगा, और बस्ते को थामे थामे वो चलने लगा। दुकान नजदीक आ रही थी, वो दुकान की तरफ चल रहा था और धीरे धीरे दुकान नजदीक आ रही थी। उसकी चाल की तेजी बढ़ी, वह अलमारी के सामने खड़ा हो गया और दुकानदार हंसा। जहां कंचों का जार रखा था वो उसके सामने जाकर खड़ा हो गया और उसको देखकर दुकानदार हंसने लगा, क्योंकि वो सुबह आया था, उस समय भी वो कंचों के जार के पीछे खड़ा था, अभी भी वो कंचों के जार के पास ही खड़ा था। तो उसको देखकर दुकानदार मुस्कुराने लगा। उसे मालूम हुआ कि दुकानदार उसके इंतजार में है, वह भी हंसा। उसको लगा कि दुकानदार इसका इंतजार कर रहा है, तो अप्पू भी हंसने लगा। Kancha चाहिए ना, उसने सिर हिलाया। दुकानदार ने पूछा Kancha चाहिए, तो उसने हाँ में सिर हिलाया। किसने? अप्पू ने। दुकानदार जार का ढक्कन जब खोलने लगा तब अप्पू ने पूछा, जैसे वो जार का ढक्कन खोल रहा था तुरंत अप्पू ने पूछा, अच्छे कंचे हैं ना, बढ़िया फर्स्ट क्लास कंचे, तुम्हें कितने कं, तुम्हें कितने कंचे चाहिए? तो उसने अप्पू ने पूछा कि, कि ये अच्छे कंचे ना फर्स्ट क्लास, तो दुकानदार ने पूछा तुम्हें कितने कंचे चाहिए, कितने कंचे चाहिए, कितने चाहिए, कितने। उसने जेब में हाथ डाला, एक रुपया और पचास पैसे। उसे कितना चाहिए अभी तक तो उसने सोचा ही नहीं था कितने चाहिए। उसने जेब में हाथ डाला, उसके जेब में फीस के पैसे पड़े थे, डेढ़ रुपए, एक रुपए पचास पैसे, उसने जेब से बाहर निकाले। उसने वह निकाल कर दिखाए। दुकानदार चौंका, इतने सारे पैसे। उसके सामने जब इतने सारे पैसे आए तो वो चौंक गया, इतने सारे पैसों के कंचे। तो वो घबराया कि आज तक कभी किसी ने इतने पैसों के कंचे नहीं लिए थे। सबके, उसने तुरंत पूछा, सबके दे दूं? पहले कभी किसी लड़के ने इतनी बड़ी रकम के कंचे नहीं खरीदे थे। इतने कंचों की जरूरत क्या है वह मैं नहीं बताऊंगा। दुकानदार भी चौंका, भाई इतने सारे इतने रुपए के कंचे कभी किसी ने खरीदे ही नहीं थे। तो दुकानदार चौंक गया, तो उसने बोला इतने सारे कंचे किस लिए क्यों चाहिए तुम्हें? तो उसने बोला मैं नहीं बताऊंगा।
दुकानदार समझ गया, वह भी किसी जमाने में बच्चा रहा था, उसके साथ ही मिलकर खरीद रहे होंगे, यही उसके लिए खरीदने आया है। तो वो भी बच्चा था, दुकानदार तो समझ गया कि सब बच्चे मिलके खरीद रहे होंगे और ये आया है एक साथ सबके लिए कंचे खरीदने। अभी उसको यही सोच रहा था कि बहुत सारे बच्चे होंगे, सबने पैसे जमा करके दिए होंगे और ये अकेला आया है सबके लिए कंचे खरीदने। वह कंचे खरीदने की बात जॉर्ज के सिवा और किसी को बताना नहीं चाहता था। दुकानदार ने पूछा, क्या तुम्हें Kancha खेलना आता है? तो अप्पू ये बात किसी को नहीं बताना चाहता था, सिर्फ वो जॉर्ज को बताना चाहता था कि वो Kancha खरीद रहा है। अब दुकानदार कंचे निकाल रहा था, इतने में उसने पूछा, क्या तुमको Kancha खेलना आता है? वह नहीं जानता था, अब उसको Kancha नहीं आता था। तो फिर उसको उसने नाम इसलिए लाया कि उसको नहीं आता, तो उसने बोला तो फिर क्यों खरीद रहे हो? दुकानदार ने कैसे कैसे सवाल पूछ रहा है, उसका धीरज जवाब दे रहा था। उसने हाथ फैलाया, दे दो। अब ये दुकानदार इतने सवाल पूछ रहा था तो अप्पू चिढ़ रहा था, उसका धीरज खो रहा था, नहीं भाई उसको तो कंचे चाहिए, जल्दी दो। तो उसने तुरंत हाथ फैलाया, दे दो मुझे कंचे दे दो। दुकानदार हंस पड़ा, वह भी हंस पड़ा, दोनों लोग हंसने लगे। कागज की पोटली छाती से चिपकाए वह नीम के पेड़ों की छांव में चलने लगा। अब उसको कागज के पैकेट में कंचे दे दिए, वो चुपचाप उनको ऐसे चिपकाए चला जा रहा था, नीम के पेड़ों की छांव के नीचे नीचे चलता चला था। कंचे अब भी उसकी हथेली में, वह चाहे बाहर निकाल निकाल ले। उसके हाथों में वो कंचे थे, वो चाहता तो उस थैली से बाहर निकाल सकता था। उसने पोटली हिलाकर देखा, वह हंस रहा था, उसका जी चाहता था, वो खुश था। क्यों हंस इसलिए रहा था? क्योंकि वो खुश था, वो कंचे चाहता था, उसको मिल गया था। वो चाहता तो उनको निकाल लेता, लेकिन वो उनको चुपचाप लिए चला जा रहा था। उसका जी क्या चाह रहा था? काश पूरा जार उसे मिल जाता, जार मिलता तो उसे छू, छूने से ही कंचे को छूने का एहसास होता। अगर उसे पूरा जार, वो चाह रहा था कि वो पूरे जार वाला कंचर उसको मिल जाता, अगर वो जार छूता, क्योंकि भाई जार कंचे का है और कंचे भी कांच के होते हैं, तो अगर वो जार कांच का छूता तो उसको ये एहसास होता कि कंचे वो छू रहा है। एकाएक उसे शक हुआ, क्या सब कंचों में लकीरें होंगी? क्योंकि उसे तो लकीरों ने आकर्षित किया था। उसको ध्यान में आया क्या लकीरें सारे कंचों में होंगी? तो अब उसने क्या किया, उसने पोटली खोलकर देखने का निश्चय किया कि अब मैं ये पोटली खोलूंगा और देखूंगा कि इसमें सारे कंचे में लकीरें हैं या नहीं हैं। बस्ता नीचे रखकर वह धीरे से पोटली खोलने लगा। पोटली खुली और सारे कंचे बिखर गए, वे सड़क के बीचों बीच पहुंच गए। उसने जैसे खोलने को सारे कंचे बिखर गए। बहुत सारे कंचे थे और कागज की थैली में थे, और वो लुढ़कते लुढ़कते कहाँ पहुंच गए, सड़क के बीच तक पहुंच गए। वो किनारे चल रहा था, उसने वहीं खोल दिए और वो पहुंच गए सड़क के बीच तक।
क्षण भर सकपकाने के बाद वह उन्हें चुनने लगा। हथेली भर गई, वह चुने हुए कंचे रखे कहा। अब वो चुन रहा है, अब इतने सारे कंचे, उसकी हथेली भर गई, अब रखे कहा वो उसकी समझ में नहीं आ रहा था। स्लेट और किताब बस्ते से बाहर रखने के बाद कंचे बस्ते में डालने शुरू कर दिए। उसने क्या किया, जो उसका बैग था उस बैग में से उसने स्लेट किताबें सब हटाई और उस बैग के अंदर उसने कंचे भरने शुरू कर दिए। एक दो तीन चार वो गिनता जा रहा था और उसके अंदर रखता जा रहा था। एक कार सड़क पर ब्रेक लगा रही है। अब वो सड़क पर चल रहा था, इतने में कार आती है, इतने में ब्रेक लगाती है जोर से। वह उस वक्त भी कंचे चुनने में मगन था, उसे बिल्कुल एहसास नहीं हुआ कि पीछे से कार आ गई है, वो कंचे ही चुने जा रहा था। ड्राइवर को इतना गुस्सा आया कि उस लड़के को Kancha खा जाने की इच्छा हुई। मतलब उसको इतना गुस्सा आया कि उसको कच्चा ही खा जाए, ड्राइवर को लगा कि उसको उठा के कच्चा ही खा जाए। मतलब एक कहावत है, कहने का मतलब कच्चा खा जाना मतलब गुस्सा आना, इतना तेज गुस्सा आया हुआ था, इसको कहावत कहते हैं कच्चा खा जाना। कि कहते हैं ना भूख लगी है तो उसको उठा के हम कच्चा, इतनी तेज भूख लगी है कि उसको हम कच्चा ही उठा के खा जाएंगे। तो उसको गुस्सा इतनी तेज आया कि लगा कि उसको उठा के अभी अच्छे से ऐसे ही खा जाऊं। उसने बाहर झांक कर देखा वह लड़का क्या कर रहा है। तुरंत उसने, ड्राइवर ने खिड़की से बाहर हाथ सर निकाल के देखा तो देखा वो कंचे चुनने में लगा पड़ा है। हॉर्न की आवाज सुनकर कंचे चुनते अप्पू ने बीच में सुर उठाकर देखा, सामने एक मोटर और उसके भीतर ड्राइवर। उसने सोचा क्या कंचे उसे भी अच्छे लग रहे हैं, शायद वह भी मजा ले रहा है। अब उसने मुड़ के देखा, वो कंचे बिन रहा था, पीछे से ड्राइवर ने हॉर्न बजाया तो वो पीछे मुड़ के देखता है और ड्राइवर क्या कर रहा था, सर निकाल के बाहर देख रहा था ऐसे। तो अप्पू ये नहीं देख रहा है कि मैं वो हॉर्न क्यों बजा रहा है, वो अब अप्पू क्या सोच रहा है, शायद उसे भी कंचे अच्छे लगते हैं, इसीलिए वो सर निकाल के देख रहा है और हॉर्न बजा रहा है। अब वो ये नहीं सोच रहा है कि वो रास्ते के बीच में खड़ा है इसलिए वो हॉर्न बजा रहा है। अप्पू क्या सोच रहा है कि कंचे उस ड्राइवर को भी अच्छे लगते हैं। एक Kancha उठाकर उसने दिखाया और हंसा, बहुत अच्छा है ना। अब उसको वो हटने की बजाय क्या कर रहा है, एक Kancha उठाता है और ड्राइवर को दिखाता है, कहता है देखो ना अच्छा है ना। अब ड्राइवर कह रहा है हटो और वो उसको Kancha उठा के दिखा रहा है देखो अच्छा है। फिर ड्राइवर का गुस्सा हवा हो गया और वो हंसने लगा। ड्राइवर को जितना गुस्सा आया था वो शांत हो गया और वो उसकी हरकत को देख के हंसने लगता है कि ये बच्चा किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है। बस्ता कंचे पर, बस्ता कंधे पर लटकाए, स्लेट, किताब, शीशी, पेंसिल सब छाती से चिपकाए वह घर आ गया। अब बस्ते में क्या है, कंचे हैं और किताबें स्लेट्स क्या है, वो छाती से चिपकाए पहुंच गया कहाँ, घर।
उसकी माँ शाम की चाय तैयार कर रही थी, उसकी राह देख रही थी। माँ आ रही थी कि बच्चा आ रहा होगा, वो चाय नाश्ता तैयार कर रही थी। बरामदे में बेंच पर स्लेट और किताबें फेंक कर वह दौड़कर माँ के गले लग गया। उसके लौटने में देर होते देख माँ घबराई हुई थी। उसको देर हो गई थी तो माँ बहुत थोड़ा सा डरी हुई थी। उसने बस्ता जोर से हिलाकर दिखाया, उसने ऐसे करके जोर से बस्ता हिलाया और माँ को दिखाया। अरे यह क्या है, माँ ने पूछा। मैं नहीं बताऊंगा, वह बोला। मैं नहीं बताऊंगा मैं क्या लाया हूं। बच्चे करते हैं ना ऐसे, कहते हैं मैं नहीं बताऊंगा मम्मा मैं क्या लाया। मुझे नहीं कहेगा, कहूंगा माँ आंखें बंद कर लो। तो माँ बोलती है मुझे नहीं कहोगे कि तुम क्या लाए हो? तो बोलता माँ मैं बताऊंगा, आप आंखें बंद कर लीजिए। माँ ने आंखें बंद कर ली। उसने गिना वन टू थ्री। माँ ने आंखें खोलकर देखा बस्ते में कंचे ही कंचे। वह कुछ और हैरान हुई हैरान हुई इतने सारे कंचे कहाँ से लाया। माँ ने देखा आंख खोल के उसके अंदर कंचे ही कंचे, इतने सारे कंचे तुम कहाँ से लाए, खरीदे हैं पैसे? तो वो बोलता है मैंने खरीदे। तो माँ बोलती पैसे मतलब पैसे कहाँ से आए। पिताजी की तस्वीर की ओर इशारा करते हुए कहता है, पिताजी की तरफ इशारा, पिताजी तो थे नहीं घर में तो उनकी तस्वीर लगी थी, उनकी तरफ इशारा करते हुए कहता है दोपहर में दिए थे ना, दोपहर में उन्होंने दिए थे। अब माँ की दांतों तले उंगली दबाई, मतलब माँ की अब चिंता बढ़ गई। क्यों? माँ ने दांतों तले उंगली दबाई, फीस के पैसे, मतलब तुमने माँ पिताजी ने दोपहर में तो तुमको फीस के पैसे दिए थे और फीस के पैसे तो तुमने कंचे खरीद लिए, इतने सारे कंचे काहे को लिए, आखिर खेलोगे किसके साथ? तो मतलब वो बोलते हैं इस किस लिए लिए तुमने, तुम खेलोगे किसके साथ कंचे। उस घर में सिर्फ वही था, मतलब उस घर में सिर्फ वही बच्चा था, वो किसके साथ खेलता भाई, माँ को कहाँ, पिताजी को कहाँ कंचे खेल ले आते, किसके साथ खेलोगे। उसके बाद एक मुन्नी हुई थी उसकी छोटी बहन मगर, उसके बाद एक उसकी छोटी बहन हुई थी मुन्नी, मगर माँ की पलकें भी भीग गई। क्यों? क्योंकि भाई वो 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 मृत्यु को प्राप्त हो गई थी, उसका देहांत हो गया था। उसकी माँ रो रही थी। अब उसको एकदम से उसकी छोटी बेटी की याद आ गई तो वो रोने लगी। अप्पू नहीं जान सका कि माँ क्यों रह रही है, क्या Kancha खरीदने से ऐसा तो नहीं हो सकता। तो फिर अब अप्पू को समझ में नहीं आया माँ क्यों रो रही है, क्या मैंने Kancha खरीदा है इसलिए माँ रो रही है? तो उसे बोला नहीं, इतनी छोटी सी बात के लिए माँ नहीं रो सकती है। उसकी आंखों के सामने बूढ़ा दुकानदार और कार का ड्राइवर खड़े खड़े हंस रहे थे। वे सब पसंद करते थे, मतलब उन सबको पसंद था, वो बूढ़ा दुकानदार भी और ड्राइवर भी, वो भी कंचों को पसंद कर रहा था। तो माँ क्यों रो रही है? सिर्फ माँ को कंचे क्यों पसंद नहीं आए? शायद कंचे अच्छे नहीं हैं। बस्ते में आंवले जैसे कंचे निकालते हुए उसने कहा, बुरे कंचे हैं माँ।
कंचे बुरे हैं। अब उसे लगा कि माँ कंचे बुरे हैं इसलिए रो रही है, तो उसने निकाल के दिखाया, माँ क्या कंचे बुरे हैं? लेकिन माँ क्यों रो रही थी? उसको अपनी छोटी बेटी की याद आ रही थी। नहीं नहीं अच्छे हैं, देखने में बहुत अच्छे लगते हैं ना माँ। तो वो तुरंत बोलता है माँ देखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं। तो माँ बोलती है हाँ बहुत अच्छे लगते हैं। वह हंस पड़ा। अब माँ को ने जब बोला अच्छे हैं तो वो हंस पड़ा, वो भी खुश हो गया। उसकी माँ भी हंस पड़ी। आंसू के गीले माँ के गाल पर उसने अपना गाल सटा दिया। अब उसके दिल में खुशी की झलक रही। तो इस तरीके से माँ बेटे दोनों आपस में प्यार करने लगते हैं और चुप खुश हो जाते हैं। तो इस तरीके से इस पाठ में अप्पू को कंचे मिल जाते हैं, मास्टर जी से डांट पड़ती है, उसके दिमाग में कंचे ही कंचे घूमते हैं। तो किस तरीके से कंचे उसके सामने आते हैं, उसके दिमाग में बैठते हैं, वो खरीदता है, घर लेकर आता है, सारी चीजें हमने इस पाठ में पढ़ी और समझी। तो बस थोड़ा सा इंतजार करिए, इसके प्रश्न उत्तर लेकर अभी हम आपके सामने उपस्थित होते हैं। Thank you, bye bye.